दो चीज हर सुबह खाएँ, दिन भर चुस्ती फुर्ती रहेगी, हड्डियाँ जोड़ मजबूत रहेंगे, दिल मजबूत होगा। सिर्फ दस रुपए में तैयार हो जाएगी। जिम जाने वालों के लिए खास, भयंकर शारीरिक ताकत और प्रोटीन के लिए। दोस्तों, सुबह का नाश्ता हमारे पूरे दिन के जितने भी मील्स होते हैं उनमें से सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। आप सुबह-सुबह नाश्ते में क्या खाते हैं, इसका सीधा-सीधा असर आपके उस पूरे दिन की एनर्जी के ऊपर और आपकी बॉडी के मेटाबॉलिज्म के ऊपर पड़ता है। आपने अक्सर देखा होगा कि अगर आप सुबह-सुबह पूरियां खा लें या बहुत सारे छोले भटूरे खा लें या इस तरह की और भी कोई ऑयली चीज़ खा लें या स्पाइसी चीज़ खा लें, तो सारा दिन आपकी बॉडी जो है वो थकी थकी सी रहती है, आपको नींद बहुत ज़्यादा आती है और कई बार एसिडिटी या इसी तरह की चीज़ें भी हो जाती हैं, तो काम में भी आपका मन नहीं लगता। लेकिन अगर आप सुबह-सुबह कोई अच्छी चीज़ खा लें, अगर आप फ्रूट्स का नाश्ता कर लें, अगर आप अंकुरित अनाज खा लें, अगर आप ओट्स खा लें, तो उसकी वजह से क्या होता है, आपकी बॉडी आपको सारा दिन हल्की-हल्की महसूस होती है, बॉडी में एनर्जी भी आपको महसूस होती है। इसके साथ-साथ आपका काम में भी खूब अच्छे से मन लगता है। दोस्तों, वैसे तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं अच्छी-अच्छी जो आप नाश्ते में खा सकते हैं, लेकिन आज इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी बताने वाला हूं जो कि पर्सनली मुझे बहुत अधिक पसंद है और जिसको मैं हमेशा फॉलो करता हूं। नाश्ते में ये जो रेसिपी आज मैं आपको बताऊंगा यह काफ़ी टेस्टी भी है। इसको आप आराम से मज़े लेकर खा भी सकते हैं और इससे आपको पूरे दिन जो है एनर्जी तो महसूस होगी ही, ताकत तो महसूस होगी ही, और आपकी बॉडी के अंदर बहुत सारा प्रोटीन भी इसकी मदद से पहुंच जाएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इसके बारे में पूरी डिटेल के साथ। तो दोस्तों, breakfast की इस रेसिपी को बनाने के लिए आपको सिर्फ दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। पहली चीज़ है मूंगफली और दूसरी चीज़ है बनाना यानी कि केला। मूंगफली अपने आप में एक कंप्लीट मील होता है। इसके अंदर आपको फाइबर मिलता है, इसके अंदर मिनरल होते हैं, विटामिन होते हैं, बहुत सारा प्रोटीन भी होता है और भी बहुत सारे हेल्दी फैट्स या दूसरी चीज़ें होती हैं जो कि आपकी सेहत के लिए बहुत बढ़िया होती हैं। तो मूंगफली आप कह सकते हैं कि अकेले भी अगर आप खाएंगे तो आपको एक कंप्लीट मील का फ़ायदा उससे मिल जाता है। इसी तरह से अगर मैं बनाना की बात करूं तो केला भी एक बहुत ही न्यूट्रिशंस फ्रूट है। इसके अंदर फाइबर बहुत ज़्यादा होता है, इसके अंदर आपको एनर्जी बहुत ज़्यादा मिलती है, खाते ही बॉडी के अंदर ताकत आ जाती है। इसके अंदर मिनरल भी होते हैं और विटामिन्स भी होते हैं। तो केला भी एक अच्छी चीज़ है जो कि आप नाश्ते में कर लेंगे तो बहुत सारे फायदे आपको इससे मिलेंगे। अब इस रेसिपी को आपको जो बनाना है दोस्तों, वो एक सेक की शक्ल में बनाना है, यानी ये एक सेक बनेगा और उस सेक को आपको रोजाना नाश्ते में इस्तेमाल करना है और ये बहुत टेस्टी सेक होता है। ये बात मैं आपको बताता चलूं, इस सेक को बनाने के लिए आपको क्या करना है, आपको रात से ही इसकी तैयारी शुरू कर देनी है। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको एक मुट्ठी मूंगफली के दाने लेने हैं और इनको एक कटोरी पानी के अंदर आप रात भर के लिए भिगो दीजिए। अब आप कहेंगे कि मूंगफली को भिगोता कौन है? एक्चुअली मूंगफली अगर आप भिगो देते हैं रात को 8 से 9 घंटे या 10 घंटे, अगर आपकी मूंगफली भीगी रहती है तो उससे क्या होता है, इसके अंदर मौजूद जो पित्त है वो शांत हो जाता है। पित्त का मीनिंग है कि जो मूंगफली के अंदर गर्मी होती है वो कम हो जाती है। अब साइंटिफिकली पित्त कोई चीज़ नहीं होती, साइंस नहीं मानती पित्त को, लेकिन आयुर्वेद जो है वो वात, पित्त और कफ पे ही डिपेंड है। क्योंकि हम आयुर्वेद को फॉलो करते हैं तो हम इसी बेस पे इसी को ही मानेंगे और इसी की तरह से हम चीज़ों को फॉलो करेंगे। तो आपको रात को सोते समय मूंगफली को भिगो देना है ताकि इसका जो पित्त है वो शांत हो जाए और इसके अंदर जो गर्मी है वो कम हो जाए। तो इससे होगा क्या, आप इसको 12 महीने इस मूंगफली को इस्तेमाल कर सकते हैं ऐसे तरीके से। गर्मी में भी अगर आप इसको लेंगे तब भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। फोड़े फुंसी की दिक्कत या आपकी बॉडी के अंदर हीट पैदा होने की दिक्कत है वो इससे नहीं होगी। अब क्या करना है आपको, सुबह को जब नाश्ता अपना बनाना शुरू करेंगे तो आपको सबसे पहले ये मूंगफली पानी से निकालनी है और एक ग्राइंडर के अंदर आपको इसको डाल देना है। इस मूंगफली के ऊपर से आपको एक केला लेना है और उसको भी बारीक बारीक पीस में काट के वो भी डाल देना है इसी ग्राइंडर के अंदर। इसके बाद आपको इसके अंदर डालना है हनी।
एक से दो टीस्पून अपने टेस्ट के हिसाब से आप इसके अंदर हनी डाल सकते हैं और उसके बाद आप इसको अच्छे तरीके से ग्राइंड कर लीजिए। जब आप इन तीनों चीज़ों को ग्राइंड करेंगे तो ये एक पेस्ट की शक्ल में बन जाएगा। ठीक जब ये अच्छा सा फाइन सा पेस्ट बन जाए तो उसके बाद आप इसके ग्राइंडर का ढक्कन खोलिए और इसके अंदर आप थोड़ा सा पानी डाल दीजिए। पानी डाल के आप इसको फिर से अच्छी तरह से ग्राइंड करिए। जब पानी डाल के आप इसको ग्राइंड करेंगे तो एक अच्छा सा सेक बन जाएगा। इस सेक को आप लीजिए और सुबह-सुबह नाश्ते में आप इसको इस्तेमाल कीजिए, इसका सेवन कीजिए। आप चाहें तो इसके ऊपर बहुत सारी बेरीज या कैनबेरी इस तरह के और भी कोई ड्राई फ्रूट वगैरह भी डाल सकते हैं, गार्निशिंग इससे कर सकते हैं और इसको इंजॉय कर सकते हैं। ये एक बहुत ही हेल्दी और न्यूट्रिशंस चीज़ है। इसको खाने से क्या होगा, आपकी बॉडी के अंदर प्रोटीन बहुत सारा पहुँच जाएगा, क्योंकि मूंगफली प्रोटीन का बहुत अच्छा सोर्स है। आपकी बॉडी को इंस्टेंट एनर्जी मिलेगी, क्योंकि सारी रात की आपकी बॉडी भूखी होती है और अगर सुबह नाश्ते में न्यूट्रिशन चीज़ अपनी बॉडी को आप देते हैं तो वो आपकी जो भूखी सेल्स हैं वो सारी की सारी न्यूट्रिशंस को उस टाइम फौरन ग्रहण कर लेती हैं, ऑब्जर्व कर लेती हैं और इसी वजह से आपकी जो बॉडी है उसका पूरे दिन का मेटाबॉलिज्म नाश्ते की वजह से तय हो जाता है। तो इस ड्रिंक को लेने से, इस सेक को लेने से आपका मेटाबॉलिज्म हाई होगा, जिससे आपका वजन भी नहीं बढ़ेगा, आपके अंदर एनर्जी भी रहेगी और सारा दिन आपको जो है वो थकावट वगैरह, नींद आने की शिकायत भी नहीं होगी। इस ड्रिंक को दोस्तों आप weight loss के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक टाइम का मील मिस करके आप इस ड्रिंक को, इस सेक को इस्तेमाल कर सकते हैं। दोपहर को या रात को भी आप इसको ले सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका वजन ना घटे बल्कि और बढ़े, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं, बहुत सारे लोगों के कमेंट में मेरे पास आते हैं जो कहते हैं कि उनको वजन बढ़ाना है, वो ऑलरेडी अंडर वेट हैं। तो अगर आप अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं तो आप इस सेक को जब बनाएंगे तो आप बजाय पानी के इसमें दूध डालिए। दूध डालने से क्या होगा कि आपका जो सेक है उसमें आपकी बॉडी में जो मसल्स हैं वो मजबूत होंगी, आपकी बॉडी है जो है वो हेल्दी तरीके से वेट गेन करेगी। ये सेक अपने आप में एक कंप्लीट मील है दोस्तों। तो इसके साथ आपको नाश्ते में और कुछ लेने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ एक गिलास अगर ये सेक रोजाना आप नाश्ते में ले लेते हैं तो उससे आपको इतनी एनर्जी मिल जाएगी ये पाँच से छः घंटे तक आपको आराम से ना तो भूख लगेगी और ना ही आपको वीकनेस फील होगी। और इसको लेने से आपकी बॉडी में हड्डियां भी मजबूत होंगी, आपकी स्किन भी हेल्दी होगी, आपकी बॉडी के अंदर नया खून भी बनेगा और आपकी ओवरऑल एनर्जी भी इन्हेंस होगी। मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। और ये जो रेसिपी आज मैंने बताई है इस शेक की, इसको आप ज़रूर ट्राई करेंगे और आपको ये कैसे लगी ये मेरे साथ ज़रूर शेयर करेंगे। दोस्तों, ये शेक जो मैंने आपको बताया है ये डायबिटीज़ पेशेंट के लिए नहीं है। अगर आप डायबिटिक हैं तो आपको ये शेक इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि इसके अंदर कैलोरीज अच्छी खासी होती हैं और इसके अंदर हम हनी भी डाल रहे हैं तो उसकी वजह से भी आपको यह नुकसान दे सकता है। अगर आप डायबिटिक नहीं हैं तो बिना किसी परेशानी के 12 महीने आप इस शेक को आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को सभी के साथ शेयर करिए ताकि और लोग भी इससे अपने लिए फ़ायदा हासिल कर सकें। और इस ड्रिंक को, इस शेक को यूज ज़रूर कीजिए, ट्राई ज़रूर कीजिए। चलिए इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ, इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बहुत ही प्यारी सी वीडियो के अंदर। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रहें हमेशा स्वस्थ और फिट, बीमारियों से दूर। धन्यवाद दोस्तों।